Hey guys, welcome back to our YouTube channel Learn Science, of course Learn Social Science. तो बच्चों आज आप लोगों के लिए वो वीडियो आ गई है जिसका हमने आपसे प्रॉमिस किया था, यानी आप लोगों का सरप्राइज आपके सामने है। वो है बच्चों class 8 polity crash course. It means न सिर्फ पॉलिटी बल्कि ज्योग्राफी भी। देखिए बच्चों, देखिए अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं पढ़ा, एज यू नो कि हम लोग सिलेबस कंप्लीट कर चुके हैं, बहुत अच्छे से पढ़ा है, बहुत टाइम से सिलेबस कंप्लीट कर लिया है। अब क्या है कि कुछ बच्चे जो हैं अभी उनको होश आया है कि मार्च में एग्जाम्स हैं, तो पढ़ लेना चाहिए। तो चलिए बच्चों, जब जागो तब सवेरा, जब होश आए, एटलीस्ट आप लोगों को होश तो आया कि हमें पढ़ना चाहिए। तो चलिए ये हो गई मजाक की बात। बाकी जिन लोगों ने पढ़ लिया है, जिन लोगों ने पूरा सिलेबस हमें फॉलो करते हुए यू नो कंप्लीट किया है, उन लोगों के लिए ये रिवीजन होगा। इट मीन्स कि उन लोगों का डबल फायदा होगा। हम लोगों ने लाइन टू लाइन एक्सप्लेन किया है एनसीईआरटी को भी स्पेशली, और अब हम उसको रिवाइज करेंगे तो आप ही सोचिए कि आप लोगों को यू नो कुछ भी एग्जाम टाइम में एग्जाम टाइम में आप लोगों को प्रेशर लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप लोगों के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं होने वाला है इस वीडियो के बाद तो स्पेशली। तो देखिए हम लोगों ने वैसे प्रॉमिस किया था, अगर आप लोगों ने वो अनाउंसमेंट वाली वीडियो नहीं देखी है तो जाकर देख लीजिए, ताकि आप लोगों को हमारा ये जो पूरी जो हम क्रैश कोर्स की सीरीज चला रहे हैं Social Science की, इसका कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ जाए। ओके, तो देख लीजिए उसको। वैसे बच्चों मैंने कहा था 5 चैप्टर इन 1 वीडियो। देखिए हम हमेशा इस बात में बिलीव करते हैं कि 10 मिनट में कोई मैजिक नहीं होता, कोई पूरा चैप्टर नहीं समझाया जाता। पढ़ना है तो हमें इत्मीनान से पढ़ना है। और वैसे भी ऑब्वियसली हम लोग class 8 में हैं, यू नो अभी हमारे पास सिवाय पढ़ने के और कोई दूसरा प्रोफेशन नहीं है। ज्यादा से ज्यादा हमें क्या करना है, खेलना है। दूसरा काम जो है हमारा क्या है, खेलना है। ओके, तो ये टाइम है जो अगर इस टाइम को जिसने यूटिलाइज कर लिया तो वो यू नो आगे चल के कितना बड़े एग्जाम में बैठ जाएगा ना, तो उसको इन सारी चीजों को दोबारा से रिपीट करके दोबारा से उतना हार्ड वर्क करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखिए बच्चों, अगर आप इस कॉन्सेप्ट को समझना चाहते हैं कि ये क्लास आप लोगों के लिए कितनी मोटिवेट, कितनी यू नो अहम है, जरूरी है, तो आप जाके जो है मेरी मोटिवेशनल वाली वीडियो को देखिए, उसमें मैंने आप लोगों को बहुत यू नो प्यार से समझाया है। तो जल्दी से जाकर आप लोग वो वीडियो देखिए, वो वीडियो देखिए, उससे आपको मोटिवेशन मिलेगा। फिर आप अनाउंसमेंट वाली वीडियो देखिए, आपको कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। फिर आप लोग ये क्रैश कोर्स वाली वीडियो देखिए, तो जिन लोगों ने पढ़ा होगा उनका रिविजन होगा, उनका यू नो मतलब तैयारी हो जाएगी Social Science की। और जिन लोगों ने नहीं पढ़ा होगा उनकी क्या होगी, फटाफट से उनका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए बिना लेट किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये आपके फाइनल एग्जाम की भी प्रिपरेशन है। ओके, हम लोग 3 चैप्टर्स पढ़ने वाले हैं, तो हमारे सामने आ गया chapter number 1, the Indian constitution. देखिए बच्चों, ये एक ऐसा चैप्टर है, ऐसा जीता जागता चैप्टर है कि अगर हम इसको अभी प्रेजेंट में जो टाइम है हमारा, जो इश्यू चल रहा है हमारे इंडिया में, देखिए अगर इस टाइम पे हम ये वाला चैप्टर पढ़ते हैं तो इससे ये यू नो अभी सबसे बेस्ट टाइम है इस चैप्टर को पढ़ने का, इस चैप्टर को समझने का।
ओके, तो इससे क्या होगा कि आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर होंगे और आप लोगों को अपना फंडामेंटल राइट्स का तो पता लगेगा ही, साथ में आप लोगों को अपनी फंडामेंटल ड्यूटीज का भी पता लगेगा कि हमारी क्या ड्यूटीज हैं, हमारे क्या कर्तव्य हैं। ओके, तो चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। और साथ ही जैसे मैं आपको हमेशा कहती हूँ कि कोई भी चैप्टर जो है हम लोग क्या करते हैं उसको प्रेजेंट से, अगर हम स्पेशली सोशल के सिलेबस और ख़ास तौर से उनमें पॉलिटी, अगर हम उनको प्रेजेंट से जोड़कर पढ़ें ना तो वो चीज़ हमेशा हमारे दिमाग में भी बैठ जाती है और उसका कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाता है। क्योंकि अगर हम प्रेजेंट के इशू से जोड़ते हैं तो हमें उसकी सही गलत दोनों पहलुओं पे हम नज़र डालते हैं, तो इस तरह क्या होता है हमें बहुत अच्छे से समझ में आ जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Why do we need a constitution. सबसे पहली बात यही आती है कि हमें कॉन्स्टिट्यूशन की जरूरत क्यों पड़ती है। देखिए बच्चों, सबसे मस-, सबसे बड़ा मसला अभी कॉन्स्टिट्यूशन का ये कि जो इश्यू चल रहा है उसके बारे में कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है। तो हम लोग जैसे जानते हैं, हम कॉन्स्टिट्यूशन को इसलिए देख रहे हैं क्योंकि ये जो इंडिया है ये लैंड ऑफ लॉ है, लैंड ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है। इट मीन्स कि यहाँ पे कानून का शासन है, किसी पर्टिकुलर कौम, किसी पर्टिकुलर मजहब, किसी पर्टिकुलर यू नो पार्टी वार्टी का जो है यहाँ पे शासन नहीं, यहाँ सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन का, लॉज का शासन है, उसके मुताबिक हमारा इंडिया चलता है। कोई भी गवर्नमेंट बनती है तो उसका काम होता है जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है उसको फॉलो करते हुए वो डिसीजन, वो लॉज बनाए और वो जो है आगे की पॉलिसीज बनाए। तो इसीलिए सबसे पहले हमारा यही क्वेश्चन है कि हमें कॉन्स्टिट्यूशन की जरूरत क्यों पड़ती है। तो देखिए पॉइंट नंबर फर्स्ट में हमने इस बात को लिखा है कि आज के टाइम में तकरीबन सभी कंट्रीज के पास एक कॉन्स्टिट्यूशन है। और देखिए एक बात समझिए कि सभी कंट्रीज में जो कॉन्स्टिट्यूशन है, वैसे तो कॉन्स्टिट्यूशन ज़्यादातर जो है डेमोक्रेटिक होता है, पर ज़रूरी नहीं कि जिनके पास कॉन्स्टिट्यूशन है वो डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन ही हो। जैसे कि हम लोगों ने नेपाल में पढ़ा था, अगर आप लोगों ने इसके एक्सप्लेनेशन नहीं देखे तो उसमें आप देखिएगा कि हम लोग नेपाल में पढ़ा था कि वहाँ पे भी कॉन्स्टिट्यूशन था, बट वहाँ पे मोनार्की वाला कॉन्स्टिट्यूशन था। अब कॉन्स्टिट्यूशन में कैसे लॉज हैं, कैसे कानून है, ये इस बात को डिसाइड करते हैं कि वो कॉन्स्टिट्यूशन डेमोक्रेटिक है या मोनार्की है। ओके, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि अब देखते हैं मेन क्यों हमें जरूरत पड़ती है। तो a constitution help serve as a set of rules and principle that all person in a country can agree upon as the basis of the way in which they want the country to be govern. कि कॉन्स्टिट्यूशन देखिए किसी भी देश में डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के लोग होते हैं, डिफरेंट रिलीजियन से, डिफरेंट कास्ट से, डिफरेंट स्टेट से, डिफरेंट लैंग्वेजेस बोलते हैं, डिफरेंट कल्चर होते हैं। तो ज़रूरी नहीं कि वो सारे लोग जो है किसी एक चीज़ पे यू नो एग्री करें। तो कॉन्स्टिट्यूशन हमें हेल्प करता है, ऐसे रूल्स, ऐसे रूल्स का सेटअप लेके आता है जिसमें, जिसपे सभी लोग जो है उस कंट्री के बिलीव कर सकें और वो यू नो उसके प्रति उनका विश्वास हो।
और वो उस पर एग्री करें। और अब और वो उसमें जो है बेसिकली वैसे लॉज और कानून बनाना चाहते हैं जैसा वो मतलब उस देश के लोग चाहते हैं कि हमारी कंट्री ऐसी होनी चाहिए। This include not only the type of government but also an agreement on certain ideas that they all believe the country should uphold. तो इससे मतलब कॉन्स्टिट्यूशन से सिर्फ ये नहीं पता लगता कि हमारी गवर्नमेंट मोनार्की होगी या डेमोक्रेटिक होगी, बल्कि इससे ये भी पता लगता है कि वहाँ के लोग क्या चाहते हैं कि स्पेशली जो वहाँ का पूरा समाज है, पूरी कंट्री की जो जनसंख्या है वो क्या चाहती है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन, हमारी कंट्री कैसी हो। तो इसी तरह जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन है उससे पता लगता है कि हमारी जो you know पूरा इंडिया है वो सब लोग एटलीस्ट यही चाहते हैं कि हमारी इंडिया डेमोक्रेटिक रहे, यहाँ पर इक्वालिटी हो, सब एक दूसरे के साथ मेल जोल के साथ मोहब्बत के साथ रहे, यूनिटी एंड डाइवर्सिटी हो। तो ये मेन पर्पस है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का। Okay, In countries that have adopted a democratic form of government or polity, the constitution plays a crucial role in laying out certain important guidelines that govern decision making within this society. देखिए, जिन कंट्रीज, जो कंट्रीज जो है डेमोक्रेटिक को अडॉप्ट करती हैं, कॉन्स्टिट्यूशन ऐसे टाइम में खास रोल प्ले करता है गवर्नमेंट को इस बात में गाइड करने के कि उसको कैसे डिसीजंस लेने चाहिए, कैसे फैसले लेने चाहिए। इट मीन्स कि कॉन्स्टिट्यूशन ही तय करता है कि जो अभी सत्ता में जो गवर्नमेंट है उसको कैसा, कैसे लॉज बनाने हैं, कोई ऐसा लॉ नहीं बनाना है जो किसी दूसरे को किसी के लिए परेशानी का सबब बने। And second I mean next point हमें जो uh, इस बात के लिए कि हमें एक कॉन्स्टिट्यूशन की ज़रूरत पड़ती है क्यों है कि in democratic society the constitution often lays down rules that guard against this misuse of authority by our political leaders. देखिए यहाँ पर ये बात साफ साफ लिख दी गई है। अगर आप इस चीज को प्रेजेंट इश्यू से जोड़कर देखें ना तो आप लोगों को अपने कॉन्स्टिट्यूशन पर ना पूरा बिलीव हो जाएगा कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जानता था, हमारे जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के जो लोग थे उनको पता था कि ऐसा ऐसा हो सकता है, क्योंकि उन्होंने एक लंबा टाइम इसी चीज को एक्सपीरियंस किया था, उन पर गुजरी थी, तो उन्होंने इतना बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन, ये बच्चों एक दो दिन में तैयार नहीं हो गया। जैसा आप जानते हैं कि तकरीबन दो साल का टाइम लगा था इस कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए। कि डेमोक्रेटिक सोसाइटी में कॉन्स्टिट्यूशन ऐसे रूल्स लेकर आता है जो ये जो अथॉरिटी है, पॉलिटिकल लीडर्स जो है अपनी अथॉरिटी का जो मिसयूज करते हैं उसके अगेंस्ट लोगों को, सिटीजन्स को जो है वो गार्ड यू नो उनको प्रोटेक्शन देता है। ऐसे कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे कानून हैं, ऐसे रूल हैं। Okay, the Indian Constitution guarantees the right to equality to all persons and says that no citizen can be discriminated against on ground of religion, race, caste, gender and place of birth. The right to equality is one of the fundamental rights guaranteed by the Indian constitution. देखिए यहाँ पर साफ-साफ कह दिया गया है कि right to equality Indian constitution में एक ऐसा राइट है जिसने ये बात कह दी है कि इंडिया में किसी भी सिटीजन के साथ उसके रिलीजन, उसके रेस, उसके कास्ट, जेंडर और प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पे, बेस पे उसके साथ डिस्क्रिमिनेशन, उसके साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता। Another important function that a constitution plays in a democracy is to ensure that a dominant group does not use its power against other less powerful group, uh, powerful people or groups. और दूसरी important function जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो जो डेमोक्रेसी में है, वो ये है कि वो इस बात को इंश्योर करता है, कॉन्स्टिट्यूशन ऐसे लॉज, ऐसा कानून लेकर आता है जिसमें कोई भी ग्रुप या मोर पावरफुल ग्रुप जो है लेस पावरफुल ग्रुप को जो है डोमिनेट नहीं कर सकता है, चाहे वो सेम रिलीजियस के हो। जैसे फॉर एग्जांपल आप हिंदुइज्म में ही देख लीजिए, दलित लोग हैं, उन लोगों को, जैसे आप लोग अभी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में पढ़ रहे होंगे, जो अपर कास्ट के लोग हैं बच्चों, ये अपर कास्ट लोअर कास्ट ये कुछ नहीं होता, इन, इन वही सबसे बड़ा इंसान है जिसका कैरेक्टर अच्छा है, जिसके कर्म अच्छे हैं, वही सबसे बड़ा इंसान है। मैं आपको हमेशा कहती हूँ बच्चों, ये, ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में ये चीज़ें मैटर ही नहीं करती कि कौन किस रिलीजन से, कौन गोरा है, कौन काला है, किसकी कास्ट क्या है, किसका जेंडर क्या है, ये सारी चीज़ मैटर ही नहीं करती। वही इंसान अच्छा है जो बेहतर काम करता है, जिसके कर्म अच्छे हैं, जिसके कैरेक्टर अच्छे हैं, और जो इंसान क्या है, फेथफुल है, यानी वो जिस कंट्री में रहता है उसके कॉन्स्टिट्यूशन के लिए, अपनी कंट्री के लिए जो ईमानदार है, वही इंसान सबसे अच्छा है बच्चों। तो इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन इस बात को भी इंश्योर करता है कि कोई आपस में ही एक दूसरे के ऊपर डोमिनेशन ना करे। And the third significant reason why we need a constitution is to save us from ourselves. देखिए यहाँ एक बहुत अच्छी बात आ गई है जो हमें तो स्पेशली समझना बहुत ज़रूरी है कि कॉन्स्टिट्यूशन की हमें क्यों ज़रूरत पड़ती है। इसका थर्ड सिग्निफिकेंट जो रीज़न है वो ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन हमें अपने आप से बचाता है। देखिए यहाँ लिखा है, this may sound strange but what is mean by this that we might at time feel strongly about an issue that might go against our larger interest and the constitution help us guard against this. अब देखिए हमें अपने आप से बचाता है, ये मतलब थोड़ा वियर्ड लग रहा है सुनने में, अजीब सा लग रहा है, लेकिन देखिए यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी इशू पे हम, हमें बहुत हम स्ट्रांगली फील कर ले, करने लगते हैं, बहुत अंदर से इमोशनल हो जाते हैं और बहुत अपने आप को यू नो मजबूत फील करने लगते हैं और हम सोचते हैं कि हमारी वो ख्वाहिश पूरी ही हो जाए। लेकिन क्या होता है कि हमें अभी तो फायदा नजर आ रहा होता है, लेकिन हमारा उससे जो लार्जर इंटरेस्ट है देश का, हमारा पर्सनली खुद, क्योंकि जब भी हम किसी के साथ बुरा करते हैं तो किसी के साथ बुरा करके कोई इंसान कभी खुश नहीं रह सकता बच्चों, जबकि हम एक ऐसी डेमोक्रेटिक कंट्री में रह रहे हों तो हम लार्जर इंटरेस्ट को क्या करते हैं, हम उसको इग्नोर कर रहे होते हैं, हमें वो दिखाई नहीं देता, हमें यू नो हम इतना ज़्यादा स्ट्रांगली, जैसा अभी इशू पे हो रहा है, कुछ लोग इतना अपना आप को स्ट्रांगली फील कर रहे हैं, वो सोच रहे हैं कि यही सब कुछ है, वो लार्जर इंटरेस्ट को नहीं देख रहे हैं कि अगर हम अभी ये चीज़ पे इतना बुरा रिएक्ट कर रहे हैं तो आगे हमारी कंट्री के डेमोक्रेसी के लिए कितना ज़्यादा नुकसानदेह है ये। तो ऐसे टाइम में क्या है कि हमें फंडामेंटल राइट्स के साथ साथ हमारे पास फंडामेंटल ड्यूटीज है। ऐसे टाइम में कॉन्स्टिट्यूशन हमें गार्ड करता है, हमें हेल्प करता है कि हम जो है गलत काम करने से बचे रहें, हम अपनी ही बुरी पावर को अपने अंदर दबा दें। ऐसे टाइम में कॉन्स्टिट्यूशन हमें गार्ड करता है, हमें सही राह दिखाता है। तो ये सारी बातें थी जो कि एक कंट्री को, जो कि मतलब एक कंट्री को इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन की क्यों ज़रूरत होती है उसके जवाब में। ओके बच्चों, और कॉन्स्टिट्यूशन हमारा ऐसा है कि अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं तो और अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन के प्रति बिल्कुल ईमानदार हो जाएं तो हमें किसी तरह की कोई परेशानी ना करने का मतलब ना हम कर पाए और ना ही किसी के लिए खड़ी कर पाए। ओके बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड जो टॉपिक है वो है द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की फीचर्स। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के की फीचर्स देखिए, हम लोगों ने इसको चैप्टर के एक्सप्लेनेशन में भी काफी अच्छे से पढ़ा। अगर हम आप लोगों ने नहीं पढ़ा, चैप्टर के एक्सप्लेनेशन में नहीं पढ़ा, या फिर आप लोग न्यू हैं हमारे चैनल पर, तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप पहले चैनल पर जाइए, वहां आप लोगों को सभी चैप्टर्स जो है आपको एक एक playlist में वीडियो में मिल जाएंगे, या फिर मैं playlist का वीडियोस का लिंक जो है डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन में, आप लोग वहां से भी पढ़ लीजिएगा। ओके, तो चलिए, During the freedom struggle, the nationalists had devoted a great deal of time to imagining and planning what a free India would be like. देखिए, फ्रीडम स्ट्रगल के अंदर जो हमारे उसके टाइम में नेशनलिस्ट जो थे, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर्स थे, जो फ्रीडम फाइटर्स थे, उन्होंने मतलब एक लंबा टाइम इस चीज़ को दिया, इस चीज़ को प्लान करने में, इस चीज़ को सोचने में कि जो हमारा फ्री इंडिया होगा वो कैसा होगा। Under the British, they had been forced to obey rules that they had very little role in making. के ब्रिटिशर्स के रूल्स के अंदर उनको ऐसे रूल्स फॉलो करने के लिए यू नो फोर्स किया जाता था जिसको बनाने में उनको बहुत थोड़ा सा हाथ था, बहुत थोड़ा सा मतलब ना के बराबर हाथ था। देखिए बच्चों, अगर हम करंट सिचुएशन से इस बात को जोड़ें, इस लाइन को जोड़ें कि कहीं ना कहीं हम हमारी जो अभी पॉलिटिकल लीडर्स है, जो हमारी गवर्नमेंट है, वो ऐसे रूल्स बना रही है माइनॉरिटी के लिए जिसको बनाने में उनको यू नो जिसके वो अगेंस्ट है, जिसके लिए वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो ऐसे रूल्स बना रही है जो कि क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन की जो मूल धारा है, मेन स्ट्रीम जो है, उसके खिलाफ है। The long experience of authoritarian rule under the colonial state convinced Indian uh, that free India should be a democracy in which everyone should be treated equally and be allowed to uh, participate in government. तो ये जो ऑथोरिटेरियन उपनिवेशवाद, यानी ये जो जुल्म जबर की ये जो लंबा टाइम था, इसके एक्सपीरियंस से जो हमारे यू नो फ्रीडम फाइटर्स थे, उन्होंने इस बात को कन्विंस किया या फिर उस चीज ने उनको इस बात को कन्विंस करवाया कि हमारा जो फ्री इंडिया होगा वो ऐसा होगा कि उसमें सबके साथ इक्वली ट्रीट किया जाएगा, वो डेमोक्रेटिक होगा और सभी लोगों को गवर्नमेंट में पार्टिसिपेट करने का अलाउ होगा। इट मीन्स कि जो भी फैसले बनाए जाएंगे वो सबकी सहमति से बनाए जाएंगे। अब वो कैसे बनते हैं वो हम आगे पढ़ेंगे। ओके बच्चों, देखिए उन पे गुजरी थी, इतना लंबा टाइम उन्होंने एक ऐसी एक ऐसी गवर्नमेंट के अंदर गुजारा था जो उनको कुछ भी, जिन्होंने उसको बिल्कुल गुलाम और मजदूर बना के रखा हुआ था, बिल्कुल यू नो भुखमरी, वो सिर्फ अपने फायदे के लिए जो लोग काम करते थे, अपनी कुर्सी बचाने के लिए। तो उस टाइम पे उन पे गुजरी थी तो उनको ये बात समझ में आई कि चाहे कोई हमारे इंडिया में किसी भी मजहब से हो, किसी भी धर्म से हो, हम इक्वली रहेंगे, इसी में हमारा फायदा है। तो बच्चों यही चीज़ है ये तो हमें अपने, उन्होंने इतना कुछ सह के जो है हमारे इंडिया को एक डेमोक्रेटिक इंडिया बनाया, तो हमारी हमें चाहिए कि हम रेस्पेक्ट करें उनके, यू नो उनके, उन्होंने जो अपनी जानों का बलिदान दिया है, उन्होंने जो अपने कंफर्ट को हमारे लिए, ताकि आने वाली जनरेशन जो है खुश रह सके, उसको जो कुर्बान किया है हमें उसका रेस्पेक्ट करना चाहिए। उसको ध्यान में रखते हुए अपने इंडिया को, कभी अभी कुछ लोग मैं देख रही थी ऐसा भी बोल रहे थे कि हो सकता है आगे इंडिया डेमोक्रेटिक नहीं, तो ऐसी बात तो हमें अपने मुंह से भी नहीं निकालनी चाहिए, ये बिल्कुल सरासर देश की खिलाफ वर्जी की बात है। ओके बच्चों, तो चलिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के की फीचर्स पढ़ लेते हैं। सबसे पहले फेडरलिज्म यानी संघवाद, यानी एक ऐसा, एक ऐसी इंडिया, देखिए ये हम लोगों ने सब चैप्टर के एक्सप्लेनेशन में काफी ज्यादा पढ़ रखा है, हम जल्दी जल्दी इसको कंप्लीट करेंगे। ओके, यानी एक इसका मतलब होता है फेडरलिज्म के जहां पे गवर्नमेंट के एक से ज्यादा लेवल होते हैं। इट मीन्स कि पूरी पावर एक एक गवर्नमेंट के एक इंसान के हाथ में या फिर एक ग्रुप ऑफ पॉलिटिकल पार्टी के हाथ में नहीं होती, बल्कि वो जो है लेवल्स में बटी हुई होती है। हमारे यहाँ कितने लेवल्स में बटी हुई? Three. Yes, central government, state government and Panchayati Raj. It is the third tier of the government. Okay, ये तीन टायर्स में बटी हुई है, इसलिए हमारा इंडिया फेडरल इंडिया है। Okay, number second polity parliamentary form of government. It means कि यहाँ पार्लियामेंट में यहाँ पे पूरा यू नो वोट वगैरह दे के रिप्रेजेंटेटिव जाते हैं पार्लियामेंट में, फिर पूरा सिस्टम चलता है, इसको भी हम आगे पढ़ेंगे। Okay, and the third is separation of power, यानी पावर का बंटवारा। इट मीन्स कि सारी पावर एक इंसान के एक ग्रुप के हाथ में नहीं है, बल्कि हमारे गवर्नमेंट की थ्री ऑर्गन से, the legislature, executive and the judiciary. ये सब जो है एक दूसरे के ऊपर चेक का काम करते हैं कि लेजिस्लेचर सही काम कर रहा है कि नहीं, एग्जीक्यूटिव सही काम कर रहा है कि नहीं, इसको देखना किसका काम होता है, जुडिशरी का। जुडिशरी को चाहिए कि वो निष्पक्ष होके बिना किसी यू नो भेदभाव के बिना वो फैसला लेकर आए, क्योंकि उसके फैसले पर बहुत हद तक जो है क्या होती है, इंडिया की डेमोक्रेसी टिकी हुई है। तो बिना डरे बिना धमके लोगों के हित में काम करे। ओके, नंबर फोर्थ है फंडामेंटल राइट्स, जिसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की जान भी कहा जाता है। बच्चों ये फंडामेंटल राइट्स ही हैं जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को पक्का क्या बनाते हैं, डेमोक्रेटिक बनाते हैं। जो भी किसी, जो किसी भी कंट्री को डेमोक्रेटिक बनाने के लिए सबसे अनिवार्य चीज है वो है फंडामेंटल राइट। नंबर फाइव है सेकुलरिज्म। देखिए सेकुलरिज्म किसको कहते हैं? सेकुलर स्टेट वो होता है जिसका कोई ऑफिशियल रिलीजन ना हो, यानी वो किसी रिलीजन को पर्टिकुलरली प्रमोट ना करे और ना ही दूसरे रिलीजन के साथ भेदभाव करे। ओके, और हमारे इंडिया क्या है, एक सेकुलर स्टेट है। ये कुछ पांच की फीचर्स थे जो कि हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के की फीचर हैं। इनका एक्सप्लेनेशन हम लोगों ने वीडियो एक्सप्लेन में काफी अच्छे से पढ़े हैं, वहां पे भी आप पढ़िएगा, इनको बाय हार्ट याद कर लीजिएगा। ओके, चलिए अब हमारा है chapter number two, understanding secularism, यानी सेकुलरिज्म की समझ। देखिए बच्चों, इसको अब आप लोग सोचेंगे कि फीचर्स हमने इतने पढ़े, फंडामेंटल राइट को भी आपके you know book में काफी फोकस करके लिखा हुआ है, एक एक फंडामेंटल राइट को लिखा हुआ है। जिस फंडामेंटल राइट को आप पढ़ के समझ सकते हैं कि जो हमारे यहाँ प्रेजेंट इशू चल रहा है वो कोई इशू नहीं, सिर्फ और सिर्फ एक प्रोपेगेंडा है। ओके, तो चलिए अब हम आते हैं सेकुलरिज्म। अब सेकुलरिज्म को अलग से क्यों बताया गया है? देखिए बच्चों, सेकुलरिज्म ये हमारी इंडिया की किसी भी डेमोक्रेटिक की जान होती है। सेकुलरिज्म का मतलब होता है, देखिए हमारे यहाँ इंडिया में बेसिकली जो मसला है वो है रिलीजन का। जैसे अगर आप अमेरिका में चले जाएं, वहाँ पे रेसिज्म, यानी वहाँ पे जो है स्किन कलर्स को लेके वहाँ पे काफी you know भेदभाव है, रिलीजन को लेकर इतना नहीं है। हमारे इंडिया में जो बेसिक हमारे इंडिया की प्रॉब्लम है वो है रिलीजन वाली। ओके, तो देखिए सेकुलरिज्म एक ऐसी चीज है जिसके लिए हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स थे उनको ब्रिटिशर्स ने चैलेंज किया था। आप लोगों के अभी एनसीईआरटी की बुक में नहीं है, लेकिन अगर आप क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी पढ़ेंगे इंडिया एंड डेमोक्रेसी में, उसमें आप लोग पढ़ेंगे कि ब्रिटिशर्स ने हमारे फ्रीडम फाइटर्स को चैलेंज किया था कि वो इतनी बड़ी डाइवर्सिटी में यूनिटी लेकर ही नहीं आ सकते, सारे लोग एक चीज पे बिलीव ही नहीं कर सकते। लेकिन हमारे इंडिया के लोगों ने और हम सब ने मिलकर और हमारे फ्रीडम फाइटर्स ने मिलकर आज सत्तर सालों तक इस बात को प्रूव कर दिया और उन लोगों को you know गलत साबित कर दिया कि यूनिटी में डाइवर्सिटी हो सकती है अगर हम लोगों के मन में साफ हो, मन में you know नीयत साफ हो, अगर हमारे मन में किसी किस्म का कोई बुराई ना हो। ओके बच्चों, तो चलिए इसी सेकुलरिज्म को समझ लेते हैं, क्योंकि ये हमारे प्रेजेंट टाइम का you know burning topic बन चुका है, इसलिए आप लोगों को समझना बहुत जरूरी ताकि आप किसी दूसरे को समझा सकें अगर कोई सेकुलरिज्म के खिलाफ जा रहा हो या फिर अगर आपके खुद के मन में कुछ आ रहा हो तो आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। और साथ ही आपके एग्जाम के लिए तो जरूरी है ही, ये आपकी ये आपका सिलेबस है, ये आउट ऑफ सिलेबस में कोई बात नहीं कर रही हूँ, ये आपका सबका सिलेबस है। ओके बच्चों, ये सिलेबस आपको इसीलिए बचपन में पढ़ाया जाता है ताकि आप बड़े होके, जो लोग अभी हमारे बड़े उल्टे सीधे काम करें वैसे काम ना करें, बचपन से इसीलिए आपको पढ़ाया जाता है। ओके, और Learn science के स्टूडेंट होने की वजह से मैं इस बात की उम्मीद करती हूँ कि आप पढ़े लिखे जाहिल नहीं होंगे, आप पढ़ लिख कर पढ़े लिखे सिटीजन वाला काम करेंगे।
ओके, तो चलिए व्हाट इज सेकुलरिज्म, अब हम इसको ब्रीफ में पढ़ने वाले हैं कि सेकुलरिज्म होता क्या है। The Indian Constitution allows individual the freedom to live by their religious beliefs and practices as they interpret this. कि हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, देखिए ये आपकी बुक में लिखा हुआ है, मैं नहीं कह रही। ओके, द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इस बात को अलाउ करता है कि एवरी इंडिविजुअल अपने रिलीजियस बिलीफ्स के साथ वो इंडिया में रह सकता है, वो प्रैक्टिस कर सकता है, वो उसको इंटरप्रेट कर सकता है। यह हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहता है right to freedom of religion में, right to culture, right to cultural and educational right में। Okay, In keeping with this idea of religious freedom for all, India also adopted a strategy of separating the power of religion and the power of the state. कि इस, इस माइंडसेट को, इस आइडिया को दिमाग में रखते हुए कि हमारे इंडिया जो है सभी मजहबों को आज़ादी देता है, इंडिया ने एक स्ट्रेटेजी अपनाई अपने आप को सेकुलर रखने के लिए कि वो अपने आप को स्टेट को यानी गवर्नमेंट को मजहब से, रिलीजन से अलग रखेगा। Secularism refer to separation of religion from the state. और सेकुलरिज्म का यही मतलब होता है कि स्टेट जो है, इट मीन्स कि गवर्नमेंट जो है वो रिलीजन से अलग रहेगी। तो ये मतलब होता है सेकुलरिज्म का। और हमारे इंडिया एक सेकुलर कंट्री है, so we should to respect secularism. Okay, चलिए हमारे सामने नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, why it is important to separate religion from the state. कि एक सेकुलर कंट्री में स्टेट को रिलीजन से अलग रखना क्यों जरूरी है? तो चलिए, this is important for a country to function democratically. सबसे पहली बात, किसी भी कंट्री को डेमोक्रेटिकली फंक्शन करने के लिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बिना इसके कोई कंट्री डेमोक्रेटिक नहीं हो सकती, खासतौर से हमारी इंडिया जैसी कंट्री जहां पे इतनी डाइवर्सिटी हो। Okay, almost all countries of the world will have more than one religious group living in them. अब देखिए इस बात को समझिए कि तकरीबन पूरी दुनिया में जो है जितनी कंट्रीज है सब में एक से ज्यादा मजहबों को मानने वाले लोग रहते हैं। Within this religious group there will mostly like to be one group that is in a majority. और इन सभी यू नो रिलीजियस ग्रुप में एक ग्रुप ऐसा होता है हर कंट्री में जो कि मेजोरिटी में होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप अमेरिका में या फिर आप यूरोप साइड देख लें तो वहां पे क्रिश्चियन जो है वो मेजोरिटी में रहते हैं। ओके, अगर आप सऊदी अरबिया में देख लें वहां मुस्लिम्स मेजोरिटी में। अगर आप हमारे इंडिया में देखें तो यहाँ पे क्या है, हिंदू मेजोरिटी में है। तो यही कहा जा रहा है कि हर कंट्री में एक रिलीजियस ग्रुप जो है वो मेजोरिटी में होता है। If this majority religious group has access to power, और अगर यही मेजोरिटी रिलीजियस ग्रुप पावर तक पहुंच जाए, इट मीन्स कि वो गवर्नमेंट में आ जाए, then it could quite easily use this power and financial resources to discriminate against and prosecute persons of other religion. देखिए ये आपकी बुक साफ-साफ कह रही है, तो फिर वो इजीली क्या कर सकता है, अगर किसी लीडर का माइंडसेट ऐसा हो तो वो इजीली ऐसे में क्या कर सकता है, अपनी पावर को, फाइनेंशियल रिसोर्सेज को दूसरे मजहबों के लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन करने में यूज कर सकता है। This tyranny of the majority could result in the discrimination and at the time even the killing of religious minorities. देखिए यहाँ पे साफ-साफ कहा जा रहा है कि ये जो टायरनी यानी आप इसको बदमाशी या फिर यू नो ये जो दबदबा है, ये जो जबरदस्ती का धोपंती है, ये किसी, ये मेजोरिटी जो है इसके क्या होगा, इससे डिस्क्रिमिनेशन होगा। और एक वक्त ऐसा भी आ सकता है कि लोग जो है माइनॉरिटीज रिलीजियस को मानने वाले लोगों को मार भी सकते हैं, किलिंग कर सकते हैं। The majority could quite easily prevent minorities from practising their religion. और जो मेजोरिटी वो बहुत आसानी के साथ माइनॉरिटीज को उनको रिलीजियस को रिलीजियस प्रैक्टिसिंग से रोक सकते हैं। Any form of domination based on religion is in violation of the rights that democratic society guarantee to each and every citizen irrespective of their religion. और किसी भी तरह का रिलीजन के आधार पर जो डोमिनेशन है वो जो हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो राइट जो देता है, जो गारंटीज देता है, उसका वायलेशन है। तो इसीलिए रिलीजन को पावर से, इट मीन्स के स्टेट से अलग रखना जरूरी है। That it is important to separate religion from the state in democratic societies because we also need to protect the freedom of individual to exit from their religion. तो इसीलिए इम्पोर्टेंट है, हमारी बुक कह रही है कि किसी भी डेमोक्रेटिक सोसाइटी को किससे अलग रखना, पावर से अलग रखना, ताकि किसी भी इंडिविजुअल की जो उसकी फ्रीडम है उसको बचाया जा सकते, बचाया जा सके। इट मीन्स कि उसको आज़ादी हो कि वो क्या पहने, क्या खाए, कैसे रहे, वो क्या करना चाहता है, उसको आज़ादी हो उसके मजहब के आधार पे भेदभाव किए बिना। इसीलिए पावर को यू नो उससे स्टेट से अलग रखना, रिलीजन से अलग रखना जरूरी है। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम पढ़ेंगे what is Indian secularism. Indian secularism क्या है, इंडिया में क्या-क्या खास बातें कही गई हैं। The Indian Constitution mandate that the Indian state be secular. Indian Constitution ने इस बात को यकीनी बनाया है कि इंडियन जो स्टेट होगी यानी गवर्नमेंट जो होगी इंडिया में, जो भी पार्टी गवर्नमेंट में आएगी उसके ऊपर फर्ज है कि वो क्या है, वो सेकुलर हो, चाहे वो किसी भी यू नो रिलीजन से ताल्लुक रखती हो, कैसी भी हो, उसके लिए जरूरी है कि अगर वो इंडियन गवर्नमेंट में आती है कि वो सेकुलर रहे। According to the constitution only a secular state can realize its objective to ensure the following. Number first, that one religion community does not dominate other. सबसे पहली बात इंडियन सेकुलरिज्म की कि कोई भी एक रिलीजियस कम्युनिटी दूसरी कम्युनिटी पर डोमिनेशन नहीं कर सकती। Second, that same member do not dominate other members of the same religious community. और दूसरा ये कि एक ही रिलीजियस कम्युनिटी के, इट मीन्स जैसे आप हिंदुइज्म में देखते हैं अनटचेबिलिटी की जो you know caste system जो है उनके यहाँ, यानी कि लोअर का अपर कास्ट के लोग जो है लोअर कास्ट के लोगों पर क्या कर सकते हैं, वो डोमिनेशन नहीं कर सकते। देखिए बच्चों, सबसे पहली बात मैं आप लोगों को बता दी, बता रही हूँ कि caste, upper caste, lower caste कुछ नहीं होता। वही इंसान बड़ा होता है जो अपने, जिसके कैरेक्टर अच्छा हो, जिसका कर्म अच्छा हो। ओके बच्चों, और ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में तो इट डजेंट मैटर, ये कोई मैटर ही नहीं करता कि कौन, ए, कौन से रिलीजन से, उसकी कास्ट क्या है, उसका जेंडर क्या है, इट डजेंट मैटर, उसका स्किन कलर क्या है, ये सारी चीज मैटर ही नहीं करती। ओके, और number third, that the state does not enforce any particular religion nor take away the religious freedom of individuals. और तीसरी बात ये कही गई है कि स्टेट जो है यानी गवर्नमेंट यानी हुकूमत जो है, जो लोग सत्ताधारी हैं वो लोग जो है किसी पर्टिकुलर रिलीजन को क्या उसको इन्फोर्स नहीं कर सकते और ना ही किसी इंडिविजुअल की रिलीजियस फ्रीडम को खत्म कर सकते हैं। देखिए बच्चों, हमारे यहाँ जो है इट मीन्स कि ये सारी चीजें बताती हैं कि धर्म के आधार पर कुछ होना ही नहीं चाहिए, किसी को धर्म के आधार पर जज ही नहीं करना है। हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इस बात की परमिशन देता ही नहीं है कि किसी को उसके धार्मिक आधार पे यू नो, अ, किसी भी तरीके से उसको मना किया जाए या रोका जाए। और आप इसको आप प्रेजेंट सिचुएशन से जोड़ के बहुत अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, the Indian state works in various ways to prevent the above domination के इंडियन स्टेट जो है इस डोमिनेशन से बचने के लिए बहुत सारे तरीके अपनाती है, जैसे कि हमने कॉन्स्टिट्यूशन के लॉज है, कानून है। तो सबसे पहला वो क्या करती है, डिस्टेंसिंग इटसेल्फ फ्रॉम रिलीजन, अपने आप को मजहब से दूर रखती है। नॉन इंटरफेरेंस, यानी किसी के मजहब में इंटरफेरेंस नहीं कर सकती। इंटरवेंशन, इंटरवेंशन करके इट मीन्स कि अब इंटरफेयर करके भी, इंटरफेयर जैसे कि हम लोगों ने देखा था कि अगर किसी रिलीजन में कोई ऐसी यू नो कोई बैड सोशल प्रैक्टिस हो, फॉर एग्जांपल जैसे हमने हिंदुइज्म में सती प्रथा देखी और ये यानी औरतों को जिंदा जला दिया जाता था, उसको खत्म करने के लिए ऐसी अगर कोई किसी के ऊपर यू नो जुल्म हो रहा हो, और जैसे हमने देखा लोअर ये अनटचेबिलिटी, इन सारी अगर इस तरह की कोई यू नो खतरनाक वो हो जिनका रिलीजन से कोई लेना देना ना हो, खाली वो बैड सोशल प्रैक्टिस हो, उनको रोक सकती है। ओके, तो चलिए अब हम बढ़ते हैं चैप्टर नंबर थ्री की तरफ। ये हम टू चैप्टर्स देखिए, थर्टी मिनट्स में हम लोगों ने टू चैप्टर्स कवर कर लिए। ओके, अब हम पढ़ने जा रहे हैं why do we need a parliament, जो कि you know parliamentary form of government हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का की फीचर है। तो हमारे पास ये क्वेश्चन आता है कि हमें एक पार्लियामेंट की जरूरत क्यों पड़ती है। चलिए स्टार्ट करते हैं। व्हाई शुड पीपल डिसाइड। देखिए पार्लियामेंट में एज वी नो, जैसे हम लोग पहले भी जानते हैं, हम लोगों ने चैप्टर के एक्सप्लेनेशन में भी पढ़ रखा है, पार्लियामेंट में वो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं जिनको जो जनता है, जो लोग हैं, वो जो है उनको सॉरी चूज करके इलेक्शन के द्वारा उनको भेजते हैं। तो the experience of colonial rule as well the participation of different people in the struggle for freedom uh, uh, left little doubt in the minds of nationalists that all persons independent India would be able to participate in making decisions. कि पूरे ये जो कॉलोनियल रूल का एक्सपीरियंस था उसने हमारे इंडियन जो हमारे नेशनलिस्ट थे, फ्रीडम फाइटर्स थे, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर्स थे, उस टाइम के उस टाइम के जो लोग थे उनके बात में, उनके दिमाग में ये बात बिठा दी कि जो हमारा इंडियन, जो हमारा फ्री इंडिया होगा उसमें सभी लोगों को डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट मिलेगा। इट मीन्स के कोई भी फैसला लिया जाएगा, कोई भी कानून बनाया जाएगा, उससे पहले लोगों से पूछा जाएगा। ओके, अब इसका मतलब ये नहीं है कि गवर्नमेंट वो करेगी कि वो करेगी जो मैं महसूस करती हूँ। इट मीन्स कि गवर्नमेंट किसी एक बंदे की फीलिंग्स को लेकर डिसीजन नहीं बनाएगी, बल्कि गवर्नमेंट सेंसिटिव होगी लोगों की जरूरत के प्रति, लोगों की डिमांड्स के प्रति। इट मीन्स कि वो जो जिसमें बड़े, जिसमें यू नो ज्यादा लोगों का फायदा हो वो काम करेगी। ओके बच्चों, तो इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन ने हमारे क्या किया कि इंडिपेंडेंट इंडिया में सभी को यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज का हक हासिल होगा। इट मीन कि वो सभी लोग जो 18 प्लस होंगे, 18 ईयर जिनकी उम्र होगी, वो सब लोग जो है वोट करके सरकार बनाने में अपना यू नो डिसीजन पेश करेंगे, अपना अप्रूवल देंगे। ओके, अब है हमारे पास second topic, people and their representatives. अब जैसे हम लोगों ने पढ़ा कि पार्लियामेंट में लोग चूज करके जाते हैं, अब पीपल उनके रिप्रेजेंटेटिव्स के बारे में पढ़ते हैं। The take off point for a democracy is the idea of consent, the desire, approval and participation of India. कि डेमोक्रेसी का जो एक टेक ऑफ पॉइंट है, यानी डेमोक्रेसी को लोग पसंद क्यों करते हैं, उसकी एक जो खास वजह है वो ये होता है कि उसमें लोगों के डिजायर का, लोगों के अप्रूवल का, लोगों की सहमति का और लोगों के पार्टिसिपेशन का ख्याल रखा जाता है, जो कि मतलब सबसे बड़ी बात होती है। तो how does the individual give approval to the government? अब हर इंसान कैसे गवर्नमेंट को अप्रूवल देगा, कैसे मतलब वो अब वो यू नो एक एक इंसान तो जाके अलग नहीं बताएगा। अब देखते हैं हम किस तरह पता लगेगा कि लोग चाहते हैं कि ये बंदा मतलब गवर्नमेंट में आए। तो one way of doing so as you read is through election. एक तरीका जो है, जैसा हमने पढ़ा कि इलेक्शन के through people would elect their representatives to the parliament, then one group form uh, from among these elected representatives form the government. के पहला तरीका जो है वो है इलेक्शन के द्वारा, जिसमें लोग जो है अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज करके पार्लियामेंट में भेजते हैं और फिर उन इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स में से एक ग्रुप जो कि जिसको ज्यादा वोट मिलते हैं वो गवर्नमेंट बनाता है। The parliament which is made up of all representatives together controls and guide the government. और ये जो पार्लियामेंट जो कि लोगों के सभी रिप्रेजेंटेटिव्स को मिलाकर बनी होती है, जहां पर यू नो लोगों के रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, पार्लियामेंट कहलाती है, वो जो है जो भी गवर्नमेंट में आती है, जो भी पार्टी, वो उसको कंट्रोल करने में, उसको गाइड करने में हेल्प करती है। Okay, in this sense people through their chosen representatives form the government and also control. और इस सेंस में अगर देखा जाए तो लोग जो है इनडायरेक्टली अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को भेजते हैं और उनके द्वारा जो है वो गवर्नमेंट को बनाते हैं और उनको गाइड करते हैं। और इस तरह पता लगता है हर इंडिविजुअल का अप्रूवल कि ज्यादातर लोग किसको वोट देना चाहते हैं। ओके, तो चलिए सेकंड टॉपिक है हमारा द रोल ऑफ पार्लियामेंट। अब देख लेते हैं पार्लियामेंट का डेमोक्रेसी में क्या रोल होता है। The Lok Sabha is usually elected once every five year. हम सभी जानते हैं कि लोकसभा यानी लोगों की सभा जिसको कहा जाता है, जहां लोगों के रिप्रेजेंटेटिव डायरेक्टली चुनकर जाते हैं, वो उसका पांच साल में एक बार इलेक्शन होता है। इस बात में तो किसी को कोई शक नहीं है ना बच्चों, पार्लियामेंट का पांच ही साल में इलेक्शन होता है ना। यस राइट। और हमारी कंट्रीज जो है वो बहुत सारी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बटी हुई है और सभी कॉन्स्टिट्यूएंसीज से एक पर्सन जो है वो पार्लियामेंट में चुनकर जाता है। और candidate who contest elections usually belong to different political parties. और हम सभी जानते हैं कि जो भी मतलब चुनकर जाता है हमारे यहाँ से एमपीज एमएलएज, वो डिफरेंट पार्टीज से उनको वो लोग इलेक्शन लड़ते हैं। Once elected these candidates become member of parliament और एमपीज। जब एक बार ये मतलब चुने चले जाते हैं, जीत जाते हैं, तो ये क्या बनते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी एमपीज बनते हैं। These MPs together make the parliament, और ये एमपीज सब मिलके पार्लियामेंट बनाते हैं। Once election to the parliament have taken place, the parliament need to perform the following function. और जब एक बार ये इलेक्शन का पूरा प्रोसेस हो जाता है तो पार्लियामेंट के क्या-क्या काम है वो हम देखते हैं। नंबर फर्स्ट पार्लियामेंट का काम होता है after election to select the national government. It means कि अब सेंट्रल गवर्नमेंट में कौन लोग जो है वो मेजोरिटी में आए हैं ये तय करना होता है। हम सभी जानते हैं कि यू नो बहुमत चाहिए होती है लोकसभा में। इट मीन्स कि एटलीस्ट हाफ हो जितने मेंबर्स होते हैं 543, टू प्लस टू एंग्लो इंडियंस, उसका एटलीस्ट जो है हाफ हो या फिर हाफ से ज्यादा हो, तभी जो है कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो है वो गवर्नमेंट बनाती है, नेशनल गवर्नमेंट बनाती है। ओके, नंबर सेकंड होता है to control, guide and inform the government. It means control करना, गाइड करना, अगर गवर्नमेंट कुछ ज्यादा उल्टे सीधे रूल्स बना रही है उन उसको बताना, उसको हमेशा यू नो याद दिलाना, इन्फॉर्म करना कि कौन कौन से पॉइंट पे वो काम नहीं कर रही है या फिर वो क्या क्या गलत काम कर रही है, ये पार्लियामेंट का काम होता है। और number third law making. It means के लॉज को अप्रूवल देना, कोई भी लॉ पास करना, ये सारे कॉन्स्टिट्यूशन के काम होते हैं। लॉ मेकिंग भी आगे हम पढ़ेंगे। ओके, अब देखिए, uh, who are the people in the parliament. Parliament में कौन लोग होते हैं? देखिए पार्लियामेंट में now has more and more people from different background. हम सभी चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग डिफरेंट बैकग्राउंड से पार्लियामेंट में होते हैं, सभी के धर्म, you know, अलग अलग कास्ट से सब जगह से होते हैं। For example there are more rural members are also members from many regional parties, groups and peoples that were till now unrepresented are beginning to get elected parliament के जो लोग you know पहले नहीं लेते थे अब उन लोगों ने इंटरेस्ट लेना शुरू कर दिया, क्योंकि सब लोग अपने राइट्स के प्रति सचेत होते जा रहे हैं। You know अब कोई किसी पे डोमिनेशन करे ये किसी को बर्दाश्त नहीं। अब लोगों को पता लग रहा है कि उनका राइट्स क्या है और हमारा कॉन्स्टिट्यूशन तो महान है, उसने हमें जो राइट्स दिए हैं वो हमारे राइट्स हैं और हमारे राइट्स को कोई छीन नहीं सकता। Okay, It has been observed that representative democracy cannot produce a perfect reflection of society. मतलब इस बात को ऑब्जर्व किया गया है कि जो ये रिप्रेजेंटेटिव वाली डेमोक्रेसी है ये सोसाइटी को you know perfect reflection नहीं देती, मतलब पूरा मसला हल नहीं होता। There is a realization that when interest and experiences separate us, it important to ensure that community that have been historically marginalized are given adequate representation. कि जब इस बात को रियलाइज किया गया तो जब मतलब देखा गया कि सबके अलग-अलग you know हित हैं, अलग-अलग मांगे हैं, तो क्या किया कि ऐसी कम्युनिटीज जो हिस्टोरिकली यानी हमारी ऐतिहासिक रूप से जो मार्जिनलाइज्ड हैं, जैसे लोअर कास्ट के लोग हैं, मैं कास्ट वास्ट पे नहीं जाती बच्चों, लेकिन फिर भी जो लोग मार्जिनलाइज्ड हैं अब वो तो है ही, उनके लिए you know उनके लिए एडुकेट रिप्रेजेंटेशन को इंश्योर करवाया गया। With this in mind, some seats are reserved in parliament for SCs and STs. इसी चीज को ध्यान में रखते हुए कुछ सीटें जो है पार्लियामेंट में SCs और STs के लिए रिजर्व कर, कर दी गई। इट मीन्स के, अ, वो उनके लिए ही खास है, वहां पे जो है उन्हीं के लोग चुनकर आएंगे, कोई और नहीं आ सकता। Okay, This has been done, uh, so that the MPs elected from these constituencies will be familiar with and can represent Dalit and Adivasi interest in parliament. इसी तरह जो MPs वहाँ से चुनकर आते हैं वो you know अपने इंटरेस्ट को जो दलित और आदिवासी हैं उनको रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये सारी चीजें होती हैं एक पार्लियामेंट में। इट मीन्स कि वहाँ पर लोगों के द्वारा चुने गए लोग वहाँ पर आते हैं जिनको लोग वोट देकर जो है आगे बढ़ाते हैं और फिर वो लोगों की बातें पार्लियामेंट में रखते हैं। उनके लिए क्वेश्चंस करना सरकार से और उनसे मांगे करना उनका फर्ज होता है, जिनको हम रिप्रेजेंट करके भेजते हैं। तो चलिए बच्चों, ये हो गए three parts in वो three chapters in one video. तो बच्चों देखिए, हमने फोर्टी मिनट में, फोर्टी मिनट्स में, एक मिनट में ज्यादा ही बोल रही हूँ, फोर्टी मिनट में हम लोगों ने थ्री चैप्टर्स पढ़ लिए। देखिए हमारा बहुत ग्रेट you know सक्सेस हमारा रिवीजन हो गया है थ्री चैप्टर्स का। तो आप लोग वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा। हम जल्दी जल्दी जो है, मैं पूरी कोशिश करूंगी कि मैं जल्दी जल्दी जो है आप लोगों के लिए सारे और जो है सेट्स लेके आऊँ क्रैश कोर्स के, जो हम लोगों ने सीरीज चलाई है। इंशाल्लाह हमें पॉलिटी ज्योग्राफी दोनों कवर करना है एग्जाम से पहले, सही इंशाल्लाह। ओके बच्चों, तो चलिए वीडियो को लाइक कीजिए जल्दी से, और अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, ताकि अगर उन लोगों ने भी नहीं पढ़ा तो वो लोग भी पढ़ लें। बच्चों आप नहीं चाहेंगे ना कि वो फेल हो या उनके नंबर कम आए, आप आगे बढ़ेंगे तो आप ज़रूर चाहेंगे कि आपके फ्रेंड्स भी आपके साथ आगे क्लास में जाए, तो उनके लिए ज़रूर शेयर कीजिएगा। ओके, चलिए बच्चों मिलते हैं अगली नेक्स्ट सीरीज में, जो कि होगी, देखें हम वो चैप्टर पर डिपेंड करता है, हम कोशिश करेंगे थ्री या थ्री से ज़्यादा ही ले लें ताकि जल्द अज जल्द हमारी सीरीज कंप्लीट हो सके। तो चलिए बच्चों अपना ख्याल रखिएगा, पढ़ाई करते रहिए, इन सीरीज को, क्रैश कोर्स को पढ़ते रहिए, ये बहुत स्पेशल है आपके लिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।